अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसी मेरी यूट्यूब फैमिली? I hope आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी बिल्कुल ठीक ठाक और फिट फाट हैं। आज हमारे यहाँ बहुत ज़बरदस्त मौसम हुआ हुआ था और इतने परिंदे मेरे दरख्त के ऊपर बैठे हुए थे ना, इतनी चूं चूं की आवाज़ें आ रही थी ना, लेकिन बाहर एक घर बन रहा है तो इतनी ठक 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 हो रही थी, वरना मेरा बड़ा दिल था कि मैं आप लोगों को अपने परिंदों की आवाज़ सुनाती। इन परिंदों की आवाज़ें इतनी महसूर कुन लगती हैं ना मुझे, मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकती। यकीन करें मुझे बड़ा दिल करता है मेरा कि मैं अपने घर परिंदे रखूं, तोते चिड़ियाँ सब कुछ, लेकिन मेरा जो है ना दिल नहीं करता कि मैं इनको कैद कर दूं। तो बस जो अ, अ, खाना वगैरह दाना शाना डालती हूँ, जितनी बर्ड्स आ जाते हैं बस उन्हीं की आवाज़ों को सुन के तो खुश हो जाती हूँ। तो बस उसके बाद मैं अंदर आ गई और मुझे आज बनानी थी दही। मैं तकरीबन एक दिन छोड़कर दही बनाती हूँ और इतनी मज़े की बनती है ना, मैं जब जम जाएगी ना फिर मैं आपको दिखाऊंगी। पहले हम लोग बाज़ार से लिया करते थे दही, लेकिन ना उसके अंदर ना कुछ अजीब सा जायका होता था और खाने को दिल भी नहीं करता था, तो इसलिए मैंने उसके बाद ना दही बनानी शुरू कर दी। तो जनाब आज मैं आ, हमारे घर ना देसी अंडे आए और बड़े दिनों बाद आए। देसी अंडे जो है ना मुझे बड़े अच्छे लगते हैं और मिलते बड़ी मुश्किल से हैं ओरिजिनल। तो आए तो मैंने कहा आज तो मैं जनाब बॉईल करके खाऊंगी एग्स और उसके बाद फिर कुछ और काम करूँगी। कल हमारे घर कोई गेस्ट आए तो ऐसे ही बातें करते करते वो मुझसे पूछने लगे कि इतना ज़्यादा टाइम कैसे निकल आता है आपको, आपके पास कि आप ये भी कर लेते हो, व्लॉगिंग भी कर लेते हो, बच्चे भी देख रहे हो, सब कुछ कैसे कर लेते हो। तो इस टॉपिक पे ना मेरी उनसे काफ़ी देर बातचीत होती रही ना, तो वो कहने लगी कि मैं तो मसा मसा करके जो है ना खाना ही बना लूँ तो बड़ी बात होती है, और बच्चे देख लूँ, स्कूल आना जाना, यूनिवर्सिटी कॉलेज बच्चे, तो बड़ी प्रॉब्लम होती है, और तो मैं तो थक जाती हूँ। खैर मैंने उन्हें बोला कि ये जो थकावट है ना ये इंसान के ज़हन की जिसे कहते हैं ना एक दिमाग के अंदर का एक कोना है, बस उसके अंदर अगर आपके दिमाग में आ गया ना कि मैं थक गई हूँ तो बस आप फिर थक ही जाते हैं और आप फिर बैठ ही जाते हैं। तो मेरी आदत बस एक है कि मैं अपने दिमाग के उस कोने को ना बिल्कुल भी जागने नहीं देती और मैं कह ये नहीं सोचती कि मैं थक गई। यहाँ पर जनाब मैं तकरीबन घंटा हो गया था मुझे एग्स खाए हुए और मुझे ये था कि अब मैं चाय पी लूँ, क्योंकि मेरे हस्बैंड ने बताया था कि अंडे खाने के एक घंटे तक चाय बिल्कुल नहीं पीनी। तो बस एक घंटा हो गया तो मैंने कहा ये मज़े की चाय बनाती हूँ अपने लिए और फिर इसको एंजॉय करती हूँ। तो बस मैंने उन्हें बताया कि इंसान के लिए ना Me time होना बहुत ज़रूरी है। Me time इंसान के लिए इतना ज़रूरी है जैसे कि हम प्यास लगती है पानी पीते हैं ना, इस तरह, क्योंकि इस Me time ही की वजह से ना इंसान के अंदर बड़ी चीज़ें उजागर होती हैं और इंसान के अंदर एक ना कहते हैं ना जोश व वलवला आता है कि आप जब अपने आप को टाइम देते हो ना तो आपके अंदर बहुत सी चीज़ें आती ऐसी होती हैं जो आपको अपने अंदर फ़ील होती हैं कि हाँ, ये भी मेरे अंदर थी। और मैंने अपने स्टडी रूम में ना बहुत सी बुक्स रखी हुई हैं, जब मैं फ़ारिग हो जाती हूँ ना, मी टाइम मेरा मेरे स्टडी रूम से शुरू होता है। मैं बड़े आराम से साइड पे कैंडल, ये मैंने ना दराज से मंगवाई थी और इतनी खुशबूदार ये कैंडल है ना, यकीन करें इतना मज़ा आता है ना इसको लगाकर, बड़ी महसूस खुशबू आती रहती है। तो बस मैं इसको लगा लेती हूँ और उसके बाद मैं अपना काम, जो मेरे काम है ना, मैं वो करती हूँ, जो मेरे अपने ज़ाती होते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मैंने अगर अच्छा मैं एक और बताऊँ, मेरी आदत है डायरी लिखने की। किसी दिन मैं आपको अपनी डायरियाँ दिखाऊँगी जो लिख लिख के मैंने ख़त्म हुई हुई है ना <laughs> इतनी ख़ास डायरियाँ ना मैं आपको बता नहीं सकती। तो बस मैं उसमें अपनी जो दिन का काम होता है, जो मैंने रात को करना है, जो मैंने दिन में करना है, वो सारा कुछ मैं लिखती हूँ। और ये मैं ये नहीं है कि रात को लिख के बैठ जाती हूँ, मैं दिन में जो जो काम छोटे छोटे होते हैं मैं सब कुछ लिखती रहती हूँ कि ये कर लिया, ये रह गया और ये चीज़ लाई, ये भूल गई, बस जो कुछ भी होता है मैं अपनी डायरी में लिखती हूँ। और जनाब यहाँ बैठे बैठे ही अक्सर क्या होता है कि मेरा टाइम ज़ोहर का हो जाता है, नमाज़ पढ़ती हूँ और उसके बाद मेरी आदत है कि मैं सपारा भी लाज़मी पढ़ती हूँ, चाहे मैं पूरा पढ़ूँ ना पढ़ूँ, हाफ़ पढ़ लूँ, लेकिन पढ़ती ज़रूर हूँ। क्योंकि ना मेरे दिल को बड़ा ही सुकून मिलता है, यहीं पे बैठ के नमाज़ भी पढ़ती हूँ। यही मेरा स्टडी रूम जो है ना, मेरा नमाज़ भी यहीं पे पढ़ती हूँ, मेरी एडिटिंग भी यहीं पे होती है, मैंने अगर कोई बुक पढ़नी है तब भी, कुछ भी, ये मैं हर चीज़ हर काम अपना यहीं पे बैठ के अपने सुकून का जो टाइम है ना, मैं यहीं पे अपना स्पेंड करती हूँ। और जो बुक पढ़ना है ना, वो बहुत अच्छी आदत है।
और ये आदत जो है ना बच्चों में भी लाज़मी डेवलप करें अपनी, ताकि
आदत पड़े बुक्स पढ़ने की। और जनाब फ़िलहाल मैं आपको बता दूं मैं यहाँ क्या कर रही हूँ, मैं एग्स बना रही हूँ अपने बेटे के। और मुझे अचानक से याद आया, आपने देखा होगा मैंने मिर्चें जो है ना अलहदा से डाली हैं। मैं ना अक्सर क्या करती थी, अंडे में ना इसी तरह मिर्च वगैरह डाल कर ना तो फेंट लेती थी, लेकिन उसमें ना वो गुठलियाँ सी बन जाती थी। तो मेरी बेटी ने मुझे बोला कि माँ नहीं आप ऐसे ना किया करो, थोड़ा सा पानी एक ना चम्मच एक पानी में ना नमक और मिर्च अच्छी तरह से घोल के उसके बाद फिर अंडा डाला करो। तो मुझे अचानक से याद आया तो मैंने फिर जो है ना उसको अलहदा से मिर्च को घोला और उसके बाद फिर मैंने इसमें अंडे में डाला। और ये जनाब मैं अंडा बना रही हूँ अपने बेटे का, वो उसका कोई स्पेशल ही अंडा होता है, वो कहता है बस मुझे जो है ना बनाकर ऐसे दिया करो कि क्यूब से जैसे ना मैं उसको काट के तो दे देती हूँ, वो बड़े शौक से फिर खाता है इसको। तो बस एक बात मेरी लाज़मी याद रखें, अपने आप को टाइम दें, अपने अपने आप से प्यार करें, क्योंकि देखें जब आप खुद फ्रेश रहेंगी तभी तो घर के काम होएंगे ना, वरना तो अगर आप बीमार हैं, आप सुस्त हैं या आपकी तबीयत ठीक नहीं है तो फिर आप किस तरह चलेगा घर का निज़ाम, तो एक औरत के बगैर चलता ही नहीं है। इसलिए अपने आप को सबसे पहले अपने आप को प्रायोरिटी दें और उसके बाद जो आपने करना है वो करें। और उसके लिए थोड़ा सा सुबह आपको उठना पड़ेगा। सुबह उठें, उठ के आप अपने लिए जो भी आप कर सकती हैं ना जिससे आपको खुशी मिलती है वो करें।
तो जनाब डेली के काम तो कभी भी ख़त्म नहीं होंगे, ज़िंदगी के काम।
वो तो साथ साथ चलते रहेंगे। और यहाँ पर देखें दही बन चुकी है। मैं इस विस्कर की मदद से इसको अच्छी तरह से मैं ज़रा घुमा शुमा के इसको मैं फेंट लूँगी अच्छी तरह से, और उसके बाद फिर मैं इसको फ्रिज में रखती हूँ, ठीक है। और उसके बाद थोड़ी देर बाद बेल हुई हमारे गेट पे, मैंने कहा देखूँ तो सही जाके कौन आया है। तो मेरे हस्बैंड ने जनाब कहीं लाहौर से ना कोई ऑनलाइन उन्होंने कोई देखी बर्फ़ी, तो वो उन्होंने कहीं ऑर्डर की हुई थी, तो वो कहीं चार बजे के करीब आनी थी। तो मैंने जब गेट पे देखा तो वो जनाब हमें उसने आ, कोई बंदा आया था तो वो आ, ये दे गया था शॉपर घर से घर तक, इसको मेरा ख्याल है इसका नाम था। और यकीन करें जब मैंने बॉक्स खोला, मेरे हस्बैंड ने मुझे कहा देख लो आ, पता नहीं किस तरह की आई हुई हो ना, तो मैंने कहा चलो मैं देखती हूँ, चेक करती हूँ। लेकिन यकीन करें इतनी मज़े की मिठाई थी ना मेरी। वैसे आजकल बड़ी अच्छी जो है ना लक चल रही है कि जो चीज़ भी ऑनलाइन हम मंगवा रहे हैं ना तो वो माशाल्लाह से बहुत अच्छी आ रही है और मिठाई बहुत अच्छी है। अभी आपको इसकी शक्ल दिखाती हूँ कि देखने में भी इतनी मज़े की थी और खाने में भी बहुत टेस्टी थी। तो बस उसके बाद ये मैंने जो है ना इसको फ्रिज में रख दिया। मैंने कहा हस्बैंड मेरे रात को आएंगे तो फिर ही हम लोग खाएंगे। तो जनाब ये था मेरा आज का व्लॉग। अगर आपको अच्छा लगा है तो इसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें विद फैमिली एंड फ्रेंड्स, और मुझे दें इजाज़त। मिलूंगी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।